हेलो एवरीवन, फिर से वेलकम आप लोगों को BHADANIS QUANTITY SURVEYING INSTITUTE पे। तो आ, अब तक आ, मैंने क्या किया, टोटल जो मेरा बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का चल रहा था उस पे मैं फ्लोरिंग का जो कैलकुलेशन है, मैनुअल कैलकुलेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। एंड लास्ट तक क्या हुआ था, नंबर ऑफ मार्बल निकालने का फॉर्मूला, मतलब total area by single marble area और टाइल। ओके, इतना तक हम हम लोगों ने देख चुके। तो आज का टॉपिक होगा कि जो इसका मेन में मैनुअल कैलकुलेशन मैंने दिखाया वो आप लोगों का Excel में कैलकुलेशन करना पड़ेगा, और जो सीमेंट मोटर का रेशियो से इसका निकालना, मतलब सीमेंट का बैग और कितना वॉल्यूम सैंड चाहिए वो निकालना पड़ेगा, उसका कैलकुलेशन। ओके, तो देखिए ये इसका कैलकुलेशन करने के से पहले मैं क्या किया, मैं एक जो टेबल होता है मैं वो पहले से ही प्रिपेयर करके रखा हूँ। ठीक है, ये रहा calculation of quantities of flooring and and wall tiles. Okay, जिस पे जिस पे डिस्क्रिप्शन जैसे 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 आप लोगों का पहले मैंने वो किया था वैसे ही इधर है। तो देखिए मार्बल फ्लोरिंग जो जो भी मैंने मैनुअल कैलकुलेशन में किया, हो सके तो ये ये सब जो कैलकुलेशन है वो आप लोग एक बार रिकैप कर लो। ओके, देन आप लोगों को आ, करने में आसानी होगा ये कैलकुलेशन Excel पे। देखिए पहले क्या था, मार्बल फ्लोरिंग का कैलकुलेशन किया था एंड इस पे मार्बल फ्लोरिंग पे जिस पे देखिए रूम दोनों ही था, room one and room two. And इधर ये जो डायमेंशन आप लोग देख सकते हो, ये मैं सारे जो डायमेंशन है मैं पहले से ही लिख के रेडी करके रखा हूँ। तो देखिए ये मैं 4.6 मेरा था लेंथ और उस पर विड्थ था 3.6 एंड रूम टू जो था उस उसका भी डायमेंशन मैंने ये लिख लिया। एंड टोटल एरिया निकालने का फॉर्मूला तो पता ही है आप लोगों को, लेंथ इनटू विड्थ है ना, और कुछ नहीं। ये क्या करना है, इक्वल्स टू लेंथ इनटू, जैसे मैं उधर किया था वैसा ही सेम है। ठीक है, तो इसको ड्रैग करेंगे तो नीचे तो ये फॉर्मूला कॉपी हो जाएगा फॉर रूम टू के लिए। ओके, तो मार्बल फ्लोरिंग एरिया निकल जाएगा, टोटल एरिया जिसमें मैं ये फॉर्मूला लिखा हूँ। और इसके बाद walls cutting, walls cutting area निकलना पड़ निकलना पड़े थे, तो निकलने के लिए रूम का जो डायमेंशन है वो भी लिख लिया। एंड एक्स्ट्रा क्या लिखा, डेप्थ, मतलब जो मेरा कटिंग का हाइट हाइट है वो इधर लिख लिया 0.15 15 सेंटीमीटर। ओके, तो वॉल्स कटिंग का एरिया क्या बोला था मैंने, लेंथ प्लस ये length plus width bracket close into two into depth, ये रहा।
देखिए ये length plus width E ten मतलब ये रहा लेंथ प्लस एफ टेन मतलब ये length plus width bracket close into two into depth जो कि है जी टेन मतलब ये रहा ये वाला सेल ओके एंड से ऐसे करके रूम टू का भी मैं इसका कटिंग एरिया निकाल लिया। एंड उसके बाद क्या किया था? डिडक्ट किया था। क्योंकि रूम वन और रूम टू में जब सॉरी हाँ रूम वन और रूम टू में जब कटिंग बैठेगा उसके ऊपर तो मैंने बोला था कि डोर का जो एरिया है डोर का एरिया मेरे को मतलब डोर का जो जित जो भी जिस जिस वॉल पे जो मेरा डोर आ रहा था उसका फिफ्टीन सेंटीमीटर हाइट लेके उसको माइनस करना पड़ेगा। तो उसका ही जो वैल्यू मैंने इधर लिख लिया, उसका डायमेंशन इधर लिख लिया, डिडक्शन, ओके। तो देखिए for room one door one door two करके and for room two door one door two करके उसका डायमेंशन लिख लिया। एंड ये जो वैल्यू है ये सारे वैल्यू इसका मैंने खुद ब खुद टोटल टोटल जो एरिया निकालना पड़ता है <laughs> वैसे ही लिख लिया। एंड उसको आगे माइनस बिठा दिया क्योंकि ये माइनस होगा इसी कारण, ओके। तो ये एंड then क्या होगा, टोटल मार्बल एरिया निकालना पड़ेगा। तो टोटल मार्बल एरिया क्या है, तो वैल्यू जो था सब जो वैल्यू है वो मैं क्या किया, टोटल मार टोटल मार्बल एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या है, कुछ नहीं, जो इतना भी कैलकुलेशन मैंने किया उसको सम करना पड़ेगा। तो ये वैल्यू जो है वो खुद ब खुद माइनस हो जाएगा। एंड टोटल मार्बल एरिया निकल कर thirty point four five square metre. And marble का साइज़ देखिए, मार्बल का साइज़ ये एक मैं स्टैंडर्ड साइज़ लिख के रखा हूँ कि point three by point six, ठीक है। ये आपका जो आपका जो मार्केट है उसके ऊपर, या फिर आप जहाँ पे रह रहे रह रहे हो उधर का जो लोकल अवेलेबिलिटी अवेलेबिलिटी ऊपर ये डिपेंड करता है कि मतलब कैसे कितना आपका जो मार्बल है उसके साइज़ क्या है उसके ऊपर। तो मेरे ये देखिए पॉइंट थ्री और पॉइंट सिक्स जिसका एरिया है जीरो पॉइंट वन एट, कुछ नहीं सिर्फ ये वैल्यू मतलब लेंथ और ये इसको गुना किया करने से ये एरिया निकल जाता है। एंड इसका जो टोटल निकालना पड़ता है कैसे, मैं जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया फॉर्मूला पे, ये ये रहा मन टोटल नंबर ऑफ टाइल क्या है, total area by single marble area. तो वही किया मैंने और कुछ नहीं, ये इधर पे नंबर ऑफ मार्बल पर पर टैब और टाइल का फॉर्मूला सिर्फ बैठाएंगे। क्या है कि ये वाला वैल्यू मतलब total area marble area divided by एक मार्बल का साइज, ओके सॉरी एक मार्बल का एरिया। तो बैठाने से क्या आया मेरा वैल्यू देखिए one one sixty nine point one six जो कि है अप्रोक्सीमेटली वन सेवेंटी। तो एक सौ सत्तर तक मेरा टोटल जो मार्बल है वो प्लॉट दो, दोनों रूम के लिए चाहिए।
देन उसके बाद क्या कैलकुलेशन, वर्टिफाइड टाइल्स का कैलकुलेशन, ठीक है। तो वर्टिफाइड टाइल्स कहाँ मैं बैठाया था, सिर्फ टॉयलेट पे, तो toilet one and toilet two करके इसका जो दोनों डायमेंशन जो है, मतलब लेंथ और जो विड्थ, ये दोनों मैंने लिख लिया पहले से ही। एंड इसका जो एरिया है, सिर्फ ये दोनों वैल्यू को मल्टीपल करने से ये एरिया निकल जाएगा। एंड टोटल एरिया कुछ नहीं, इसको सम करना पड़ेगा, ये रहा सम इक्वल्स टू करके ये टोटल एरिया निकलना पड़ेगा। एंड टाइल साइज एक में आर्बिट्रेरीली एक टाइल का साइज मैंने बिठाया, मतलब एक टाइल का जो लेंथ और विड्थ होता है वो बिठाने से क्या हुआ, ये इसका एरिया भी निकल गया, ये एरिया है। एंड एक टाइल मतलब कितना रिक्वायरमेंट है मेरा प्रोजेक्ट पे, वो निकालने का फॉर्मूला क्या है, सेम ये टोटल एरिया डिवाइडेड बाई ये एक टाइल का साइज, ओके। तो वो करने से 179 आ गया इसका टोटल, ठीक है, ये रहा 179 टोटल साइज है, सॉरी 179 पीसेस है। एंड ये है 170 पीसेस फॉर मार्बल, 179 पीसेस फॉर टाइल, क्लियर। तो देखिए ये मार्बल और टाइल मेरा निकल गया है। एंड उसके बाद और एक चीज़ बचता है जो कि है सिरेमिक टाइल, जो फ्लोर पे नहीं, जो वाल पे चिपका तो बिठाया जाता है। देन ये सिरेमिक टाइल का सेम कैलकुलेशन मैंने टॉयलेट वन और टू के जैसे डायमेंशन लिखना पड़ता है वो लिख लिया। एंड इसके एक्स्ट्रा क्या है, क्योंकि ये वाल पे बैठा रहा है, बैठाना पड़ेगा, इसीलिए इसका जो हाइट वो क्लैरिफाई करना पड़ेगा, जो कि है तीन मीटर तक। एंड इसका तो एरिया निकलने का फार्मूला फोर साइड एरिया के, मतलब कोई भी फोर साइड एरिया निकलने का फार्मूला मैंने अभी तक क्या किया, <coughs> length plus sorry length plus width bracket close into two into height, ये मैंने यही सेम फार्मूला मैं दोहरा रहा हूँ, वही है इधर। लेंथ देखिए, length plus width bracket close into two into height, okay. And toilet two का भी सेम। एंड उसके बाद ये सिरेमिक टाइल में क्या रिडक्शन किया था, वेंटिलेटर और डोर, जो कि ये रहा देखिए, क्योंकि दोनों चीज़ मेरे को माइनस करना पड़ा था। तो डोर का जो एरिया है वो डायमेंशन लिख लिया एंड वेंटिलेटर का भी डायमेंशन मैंने लिख लिया। एंड इसका दोनों को दोनों वैल्यू का ही मैं मैंने माइनस किया टोटल से, मतलब इधर से टोटल करके ये सम करूँगा तो खुद ब खुद ये दो वैल्यू माइनस हो जाएगा, ये देखिए सम करके, ठीक है। देन अगेन सेम फार्मूला, मतलब कितना मेरा सिरेमिक टाइल चाहिए कितना, वो निकालने का फार्मूला सेम है। एक टाइल का साइज लिखो, ये रहा, एंड उसके बाद उसका कैलकुलेशन मतलब उसका जो एरिया है वो निकालो एंड टोटल को डिवाइड कर दो, ये रहा forty one point one divide by zero point zero four करने से क्या आएगा, हज़ार ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव जो कि है हज़ार अट्ठाईस अट्ठाईस, ठीक है। एंड ये हो गया। और एक चीज़ चाहिए जो कि है इंटरलॉक टाइल, देखिए ये सब कुछ कवर हो चुका है, जो जो भी मैंने फ्लोर और floorig या टाइल के लिए कैलकुलेशन किया था। ओके, तो जिस पे टोटल एरिया ये रहा। एंड लास्ट एंड फाइनल जो कि है इंटरलॉक टाइल्स। इंटरलॉक टाइल्स जो है वो कुछ नहीं, मतलब ए, ए, उसका पैटर्न ऐसा ही रहता है कि एक के साथ एक जुड़ा रहे, जुड़ के ये बैठता है फ्लोर पे। ओके, ये ज़्यादातर आपने मैंने बोला कि जो बाहर का पार्किंग एरिया हो या फिर यार्ड हो, जो भी ओपन एरिया ओपन एरिया हो उस पर ये गार्डन हो, उधर बैठाया जाता है ये ये वाला टाइल। एंड इसका वो मैंने मैंने आप लोगों को Revit जो मैं जो मॉडल दिखाया था उधर मैं फोर एरिया करके मैं ये इसको डिवाइड कर, किया था। वही फोर एरिया जो मैंने आप लोगों को मैनुअल कैलकुलेशन में दिखाया है वो, वो, वो सब वैल्यू इधर लिख लिया मैंने, एरिया वन टू थ्री फोर करके। एंड उसका डायमेंशन देके ये सब कुछ ये सेम ही है। एंड इसका कैलकुलेशन जो है सिर्फ और क्या है, ये दोनों मतलब लेंथ और विड्थ को मल्टीपल करने से इसका एरिया निकल जाता है। ये रहा इसका एरिया एंड टोटल एरिया निकल गया। इसका टोटल एरिया क्या क्या, सिर्फ मैंने सम किया टोटल जो इतना भी मेरा वैल्यू है। एंड इसका तो टाइल साइज अगर माने कि इसका भी tile size point two and point two का, देखिए ये जो मैं वैल्यू लिखा हूँ हर एक का, ये मैं मतलब कैलकुलेशन के खातिर में ये वैल्यू लिया हूँ। ओके, सिर्फ टाइल का वैल्यू लगभग आपका जो है वो ये रहा मार्बल का जो, सॉरी मार्बल का जो वैल्यू टाइल ये डायमेंशन है ये आप लोगों का स्टैंडर्ड है। बाकी का ये आप लोगों का स्टैंडर्ड नहीं हो भी नहीं भी हो सकता है। मैं एक आर्बिट्रेरीली आपको आप लोगों को दिखाने के कारण ये लिखा लिखा हूँ, ठीक है। यही नहीं कि ये वाला वैल्यू आपको मिलेगा, मतलब ऐसे एक डायमेंशन से ही मिलेगा। तो पॉइंट टू मीटर एंड इसका एक टाइल का वैल्यू निकल गया। एंड टोटल क्या है, सेम डिवाइड करना पड़ेगा एरिया को टोटल नंबर ऑफ टाइल्स, मतलब नंबर ऑफ एक सॉरी एक साइज का टाइल का साइज से डिवाइड करेंगे तो टोटल नंबर निकल जाएगा। ओके, जो कि है वन नाइन वन एट। क्लियर। तो ये जो सारा वैल्यू निकला इधर, तो ये वैल्यू के वैल्यू को ही मैं एरिया के हिसाब से इधर समराइज करके लिखा हूँ, देखिए, जो कि है मार्बल floorig, इसका एरिया है ये रहा, जो इक्वल्स टू करके बैठा हूँ मैं, ये रहा, ठीक है, ये रहा, ये ये टोटल वैल्यू जो है वो इधर समराइज करके बैठा है। एंड वॉल्स कटिंग जो है वो ये रहा, ये दोनों का ही समराइज इधर है, ये देखिए ब्लू लाइन दिख रहा है आप लोगों को।
एंड ऐसा करके vitrified tile ceramic tile and interlocking जो टाइल है उसका भी ये देखिए, ये टोटल जो वैल्यू वो खुद ब खुद इधर वैल्यू करके बैठाया गया है। एंड उसके हिसाब से उसका नंबर ऑफ जो टाइल या फिर मार्बल मतलब कितना नंबर मेरे को कितना पीसेस चाहिए वो इधर से आप लोगों को दिखेगा। एंड ये जो, ये सब जो पॉइंट का वैल्यू है ये हाथ से खुद से लिख लो कि लिखना होगा कि कितना अप्रोक्सीमेट चाहिए, वन नाइन वन एट। तो देखिए ये सारे वैल्यू मैंने इधर बैठा दिया, ठीक है। तो ये बस कुछ नहीं, ये समराइज है आप लोगों को देखने में आसान रहे कि सिरामिक टाइल कितना लगेगा और वॉल कटिंग के लिए कितना, एंड ये सब कुछ और कुछ नहीं, ये उस पर ही आ जाता है, ठीक है। ये रहा तो marble flooring 186 tiles, sorry 186 marble चाहिए मेरे को। एंड सिरेमिक टाइल जो कि चाहिए हज़ार अट्ठाईस एंड वॉल कटिंग के लिए अट्ठाईस, ठीक है। तो चलिए इसका तो आप लोगों को बेसिक जो कैलकुलेशन है वो आप लोगों को पता चल ही गया है। अब निकालेंगे मेन चीज़ जो कि है cement bag calculation for marble और टाइल्स, ओके। तो तो calculation for the quantities of cement mortar for flooring, तो फ्लोरिंग के लिए कितना सीमेंट और कितना सैंड चाहिए वो निकालेंगे, ओके। तो देखिए मार्बल और मतलब क्योंकि ये फ्लोरिंग फ्लोर फ्लोर का कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ, मतलब मैं जो सीमेंट मोटर का कैलकुलेशन कर रहा हूँ अब, अब ये वाला सिर्फ फ्लोर के लिए, बाद में विट्रीफाइड टाइल्स के लिए भी देखेंगे, ठीक है। तो ये रहा है बाद में, ये रहा। तो चलिए इसका मार्बल का कितना मतलब मेरा जो टोटल निकला था मार्बल का जो टोटल एरिया वो लिख लेंगे। मार्बल टोटल क्या निकला था इधर, जो कि है वन एट्टी नहीं thirty three point four eight, thirty three point four eight and thirty three point four eight, clear. And उसके बाद वर्टिफाइड टाइल्स जो है उसका भी निकलना पड़ेगा, जो कि है टोटल एरिया वर्टिफाइड टाइल्स का ये रहा seven point seven point one four and interlocking है सेवेंटी सिक्स पॉइंट सिक्स नाइन, ठीक है। Seven point one four seventy seventy six point six nine शायद seventy six point seventy six point six nine, ठीक है। तो ये तीनों वैल्यू लिख लिया मैंने इधर एंड इसके बाद इसको टोटल करना पड़ेगा equals to summation bracket open, ये तीनों वैल्यू को देन इसके बाद ये और टोटल कितना है one one seven point three one square metre मेरा वैल्यू आया, ओके। तो जो कि मतलब फ्लोरिंग के लिए इतना मेरा टोटल फ्लोरिंग है तो कुल मिला के मतलब टाइल और मार्बल ये सब कुछ मिला के मेरा टोटल वैल्यू आया one one seven point three one square metre okay for both bathroom and both rooms okay अब देखिए cement mortar required for flooring मतलब टोटल सीमेंट मोटर जो लगेगा मेरा फ्लोरिंग के लिए, ठीक है, वो है one is to eight ratio पे और जो उसका थिकनेस क्या रहेगा मतलब पहले जो मेरा सीमेंट मोटर बैठेगा टाइल और मार्बल बैठने से पहले देना पड़ेगा वो कि जो कि इसका थिकनेस है दो दो इंच या फिर zero point zero five metre okay तो ज़ीरो दो इंच का जो मेरा थिकनेस रहेगा उसमें कितना सैंड और कितना सीमेंट रहेगा उसका कैलकुलेशन करेंगे ओके तो देखिए volume of cement mortar for flooring जो कि है, मैंने हाँ, आप लोगों को प्लास्टरिंग वर्क के करते वक्त तो भी ये ये फॉर्मूला आप लोगों को साथ शेयर किया था कि total area total floor area जो कि है one one seven point three one into thickness जो कि है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव तो five point eight six square metre मेरा आया, ठीक है? नहीं स्क्वायर नहीं, ये तो क्यूब है क्योंकि वॉल्यूम निकल रहा हो, इसलिए थिकनेस और एरिया मल्टीपल हो रहा है। तो 5.86 निकल गया मेरा जो वॉल्यूम ऑफ़ फ्लो मतलब सीमेंट मोटर इतना वॉल्यूम मेरे को चाहिए। तो आप देखेंगे इसके हिसाब से कि मेरा सीमेंट कितना है और सैंड कितना है, ठीक है। तो देखिए मेरा जो स्टैंडर्ड है वैल्यू, ये कई बार मैं आप लोगों के साथ शेयर किया कि एक मीटर क्यूब के लिए सीमेंट सैंड चाहिए one point two five metre metre cube, एक मीटर पे मतलब मोटर में वो सैंड है one point two five metre cube and cement लगेगा कितना, तो दो सौ पच्चीस के जी, ठीक है। तो चलिए, तो देन सैंड क्या होगा, सैंड फॉर मेरा क्या है five point eight six five इतना मीटर क्यूब के लिए सैंड कितना लगेगा, इक्वल्स टू क्या होगा वैल्यू आप ही बता लो, बता दीजिए कि क्या होगा। हाँ, five point eight six into जो मेरा एक मीटर क्यूब में यूज़ होता है सैंड, जो कि वन पॉइंट टू फाइव, ठीक है। इन देन एंटर करूँगा तो seven point three two metre cube sand मेरे को ज़रूरत है। एंड सीमेंट कितना ज़रूरत है वो निकालेंगे। सीमेंट जो कि है सी cement for 5.865 okay cement for 5.865 metre cube के लिए मेरा कितना कितना बैग सीमेंट लगेगा उसका calculation five equals to five point eight six into दो सौ पचास जो आया one three one eight one three one eight point five K G इसको अगर फोर्टी फिफ्टी से डिवाइड करें तो क्या आया? आएगा total number of cement bag ठीक है? फिफ्टी तो ट्वेंटी सेवन तो मेरा क्या है? Twenty seven number of bags मेरे को चाहिए। ओके ये ट्वेंटी सेवन आया सीमेंट का बैग्स। ये कैलकुलेशन आप लोगों को समझ में आया क्या क्या मैंने सिर्फ यस बस फिफ्टी को डिवाइड किया और ये इधर से टोटल जितना सीमेंट चाहिए मतलब एक मीटर क्यूब में जितना सीमेंट यूज़ होता है जो कि है 250 उसको मल्टीपल किया, गुना किया किसके साथ वॉल्यूम ऑफ सीमेंट के साथ, है ना? तो ये निकल गया। एंड उसके बाद ये अप्रोक्सीमेटली टोटल सत्ताईस बैग सीमेंट और seven point three two metre cube मेरा, मेरे को सैंड चाहिए। ओके फाइन अब चलिए इसका calculation cement bag required for skirting and wall tile क्योंकि ये वर्टिकल ये ये तो हुआ अभी जो मैंने ये किया सिर्फ फ्लोरिंग के लिए कितना सीमेंट morter चाहिए। एंड ये वर्टिकल के लिए मेरे को जिस मतलब वर्टिकल जो भी टाइल और मार्बल बैठेगा तो उसके लिए कैलकुलेशन करना होगा ओके तो ये टोटल जो उसका इंच लेयर का हाई मतलब थिकनेस है जो कि दो दो इंच तक। एंड सीमेंट लेयर जो फ्लोर सॉरी कटिंग के लिए और वॉल टाइल के लिए रहेगा वो है टेन मिलीमीटर ओके ये टेन मिलीमीटर तक एक सीमेंट लेयर दिया देना पड़ता है, उसके बाद टाइल को बैठाया जाता है ओके छोटा करके एक हैमर लेके उसको एक एक करके कोने पे हैमरिंग करके उसको बैठाया जाता है वॉल पे। क्लियर उसके बाद टाइल बैठाने के बाद उसको, उसका पॉलिशिंग होता है, वो अलग चीज़ है। तो एरिया ऑफ कटिंग चल देख लेते चलिए। एरिया ऑफ कटिंग मेरा जो निकला था वो and area of wall tile area of cutting निकला था four point nine five and ceramic tile forty one point one okay four point nine five and forty one point one forty one point one ये दोनों वैल्यू लिख लिया मैंने।
अब अब क्या करना पड़ेगा, अब टोटल निकालना पड़ेगा, इक्वल्स टू टोटल को बस कुछ नहीं, ये दोनों वैल्यू को मैं ऐड कर दूंगा, बस ये 46.05 स्क्वायर मीटर मेरा टोटल एरिया निकल गया। एंड वॉल्यूम ऑफ सीमेंट निकाल लेंगे, निकाल लेंगे कैसे, volume of cement equals to total जितना एरिया निकला मतलब 46.05, इसको थिकनेस से मल्टीपल करना पड़ेगा जो कि है 0.01, एंड ये निकल गया इसका 0.46 मीटर क्यूब, इतना नहीं मीटर क्यूब, ओके। ये वैल्यू निकल गया फॉर वॉल्यूम ऑफ सीमेंट के लिए, फॉर सीमेंट का वॉल्यूम किसके लिए, कटिंग एंड वॉल टाइल बैठाने के लिए, ओके। एंड अब क्या करेंगे, सिर्फ सीमेंट का जो बैग, कितना बैग यूज होगा वो निकालेंगे, ओके। तो for 1 metre cube cement equals to कितना केजी, ये, ये भी बेसिक है, मैंने, मैं आप लोगों के साथ पहले भी बहुत बार बोल चुका हूँ। एक मीटर क्यूब सीमेंट के लिए कितना केजी सीमेंट के में कितना केजी सीमेंट रहता है, चौदह सौ चालीस, एंड फॉर तब मेरा टोटल कितना है zero point four six zero five metre cube के लिए कितना यूजेस होगा वो निकालेंगे, जो कि है equals to zero point four six into चौदह सौ चालीस, जो कि है six six two zero four K G. इतना के जी टोटल सीमेंट मेरा, मेरे को चाहिए फॉर टू कटिंग और wall tile. Then number of cement bag चलिए निकाल लेते हैं, number of cement bags equals to क्या है कुछ, ये मतलब सिर्फ फिफ्टी से ये वैल्यू को मेरे को डिवाइड करना पड़ेगा, इक्वल्स टू इधर equals to six six two four zero divided by fifty. तो टोटल कितना आया, अ, ये जीरो पॉइंट फोर सिक्स होगा, ये फोर्टी सिक्स हो गया, जीरो पॉइंट फोर सिक्स, हाँ अब ठीक है, six six two point six six three six six two point four K Gs. And इसको डिवाइड करूँगा इधर, ये थोड़ा गलती हो गया था, six six two point four, ये करते वक्त आप लोग ध्यान रखना। डिवाइड फोर्टी करेंगे तो क्या आया थर्टी, मतलब thirteen point two four bags, मतलब फोर्टीन बैग्स। तो सीमेंट भी निकल गया, फोर्टीन बैग सीमेंट मेरा, मेरे को चाहिए फॉर the Skirting and wall tile. तो ये ये जो मैंने लास्ट में जो भी आपका जो सीमेंट मोटर या फिर सीमेंट का कैलकुलेशन रहता है वो लगभग सब कुछ सब सारे सीमेंट का कैलकुलेशन पे और मोटर फाइंड आउट करने का कैलकुलेशन में सेम ही है है ना। तो थिकनेस को मल्टीपल करना पड़ता है टोटल एरिया जो है मेरा है उसके साथ, देन उसके बाद रेशियो के हिसाब से और स्टैंडर्ड के हिसाब से उसको डिवाइड करना पड़ेगा। क्लियर? ओके फाइन। तो देखिए आज के क्लास में थोड़ा बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ सीखा जो कि है फ्लोरिंग के बारे में, फ्लोरिंग का जो कैलकुलेशन उसके बारे में। क्लियर? तो नेक्स्ट क्लास में सीखेंगे कि जो फॉल सीलिंग होता है उसके बारे में। ओके, तो चलिए अब तक तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।